नमस्कार दोस्तों, मैं कुंदन शर्मा आप सभी लोगों को मैं welcome करता हूं अपने चैनल YMW Solution में। तो फ्रेंड्स, अगर आप सीमेंट का बिजनेस करने के बारे में अगर आप सोच रहे हैं तो फ्रेंड्स आपके लिए ACC Cement का डीलरशिप या डिस्ट्रीब्यूटरशिप का बिजनेस आपके लिए बहुत ही बेस्ट ऑप्शन होगा। तो फ्रेंड्स, मैंने इस video में आपको बताया है कि अगर आपको ACC Cement का डीलरशिप या डिस्ट्रीब्यूटरशिप ओपन करना है तो उसके लिए आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होगा, प्लस आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट रहेगी, आपको कितना इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, प्लस आपको जो है एसीसी कंपनी आपके डीलरशिप या डिस्ट्रीब्यूटरशिप पे आपको कितना प्रॉफिट मार्जिन आपको प्रोवाइड करती है। तो फ्रेंड्स, ये सारी चीज जो है मैंने इस video में पूरा कवर किया है। तो फ्रेंड्स, आप मेरे इस video को शुरू से अंत तक देखें ताकि आपको जानकारी मिल पाए कि आप ACC Cement का आप डीलरशिप या डिस्ट्रीब्यूटरशिप आप कैसे ओपन कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, video अच्छा लगे तो आप इसको लाइक एंड शेयर जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें। तो चलिए दोस्तों, video को स्टार्ट करते हैं।
तो चलिए फ्रेंड्स, इस video में हम लोग बात करेंगे कि अगर आप ACC Cement का डीलरशिप लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपकी योग्यता क्या होनी चाहिए। उसके साथ साथ हम लोग रिक्वायरमेंट्स देखेंगे कि किन किन चीज़ों की रिक्वायरमेंट्स होती है। Then उसके बाद हम लोग इन्वेस्टमेंट देखेंगे कि अगर आप डीलरशिप लेना चाहते हैं तो उसमें मिनिमम इन्वेस्टमेंट जो है कंपनी की तरफ से आपसे मांगा जाता है। Then उसके साथ साथ हम लोग स्पेस रिक्वायरमेंट देखेंगे। Then उसके बाद हम लोग बात करेंगे कि ACC Cement का अगर आप डीलरशिप लेते हैं तो उसमें जो है आपका कितना प्रॉफिट्स एंड मार्जिन मिलता है। Then lastly हम लोग बात करेंगे कि कैसे आप ACC Cement dealership के लिए आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं या फिर आप कैसे ले सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग एसीसी कंपनी के बारे में बात कर लेते हैं। एसीसी लिमिटेड यानी कि एसोसिएटेड सीमेंट कंपनीज लिमिटेड, ये एसीसी का पूरा नेम है। ये जो है one of the largest production करती है सीमेंट का हमारे पूरे ऑल ओवर इंडिया में। तो इसकी अगर एस्टेब्लिशमेंट की बात करें तो एस्टेब्लिशमेंट इसका 1936 में ही कर दिया गया था, वो भी महाराष्ट्र के मुंबई शहर में। अगर इसका प्रोडक्ट के बारे में बात करें तो ये इसका मेनली जो प्रोडक्ट है वो सीमेंट है, लेकिन ये और भी बहुत सारी चीज़ जैसे कि फ्लाइस, ब्रिक्स और ब्लॉक्स वगैरह ये सब भी बहुत सारा बनाती है, लेकिन इसका जो मेनली प्रोडक्ट्स है वो सीमेंट ही है। और ये दो तरह के सीमेंट बनाती है, ट्रेड सीमेंट एक non trade cement. Trade cement जो कि आप डायरेक्टली पब्लिक को या फिर मार्केट में बेच सकते हो, लेकिन नॉन ट्रेड सीमेंट आप मार्केट में सेल नहीं कर सकते, वो डायरेक्टली किसी कंपनी को या फिर आप किसी बिल्डर्स को डायरेक्टली दे सकते हो। उसके साथ साथ जो एसीसी कंपनी है one of the leading company है हमारे इंडियन बिल्डिंग मटेरियल्स जो जो कंपनी बनाती है उन सभी में से ACC one of the leading company है। और अब तक जो है एसीसी का 17 से plus modern factories all over India में है और 19 प्लस कॉन्क्रीट प्लांट्स हैं। और अगर इसकी डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क के बारे में बात करें तो ये बहुत ही वास्ट है। आप जहां भी जाएं इंडिया में आपको एसीसी का डीलर्स सब जगह आपको अवेलेबल मिल जाएंगे। तो जैसे जैसे समय बढ़ रहा है वैसे वैसे लोगों की और भी ज़रूरतें बढ़ रही है, लोग और भी घर बना रहे हैं, इसलिए कंपनी चाह रही है कि और भी ढेर सारे हमारे डीलर्स ओपन हो। तो अगर कोई पर्सन सीमेंट का डीलरशिप लेना चाह रहे हैं then, then उनके लिए ACC Cement की कंपनी का डीलरशिप बहुत ही एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है।
देन चलिए उसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं कि अगर आप ACC Cement की डीलरशिप लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपकी योग्यता क्या होनी चाहिए। सबसे पहले तो आप एक इंडियन सिटीजन होना चाहिए। देन उसके बाद अगर क्वालिफिकेशन के बारे में बात करें तो कम से कम टेन टू ट्वेल्व आपको पास होना चाहिए। देन उसके बाद आपका मिनिमम जो एज है वो ट्वेंटी वन ईयर हो जाना चाहिए। देन जो एप्लीकेंट्स अप्लाई कर रहा है ACC Cement dealership के लिए उसके पास इस बिजनेस से related कुछ उनके पास नॉलेज होना चाहिए, एक्सपीरियंस होना चाहिए। देन चलिए उसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं कि अगर आप ACC Cement की डीलरशिप लेना चाहते हैं तो उसके लिए किन किन चीज़ों की आपको ज़रूरत पड़ेगी। सबसे पहले तो आपके पास इन्वेस्टमेंट होना चाहिए, उसके बाद आपके पास प्रॉपर स्पेस होना चाहिए जो कि कंपनी के द्वारा मांगा जाता है। देन उसके बाद आपके पास इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए जो कि आपको कंपनी को सबमिट करना होता है जब आप डीलर्स लेते हैं तो। देन उसके बाद आपके पास वर्कर होना चाहिए, कम से कम दो से तीन वर्कर आपको जरूरत पड़ेंगे जो आपके गोडाउन और आपके शॉप में रहेंगे, जो कि प्रोडक्ट्स डिलीवर करने में काम आएंगे। उसके बाद साथ साथ जो है आपके पास व्हीकल होना चाहिए, या थ्री व्हीलर भी हो सकता है या फिर फोर व्हीलर भी हो सकता है। देन चलिए उसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं कि आपका इसमें इन्वेस्टमेंट कितना लगेगा। तो सबसे पहले जैसे ही आप डीलरशिप के लिए अप्लाई करेंगे उसी समय आपको जो है सिक्योरिटी मनी डिपॉजिट करना होता है कंपनी को। तो सिक्योरिटी मनी के तौर पे आपको टू टू थ्री लाख के आसपास जो है आपको सिक्योरिटी मनी डिपॉजिट करना होता है। ये मैंने मिनिमम बताया है, आप मैक्सिमम फाइव लाख तक भी कर सकते हैं। तो इस ये जो सिक्योरिटी मनी आप डिपॉजिट करिएगा कंपनी को, उस पर आपको जो company per annum four to five percent का आपको इंटरेस्ट देती है। जितना आप सिक्योरिटी मनी वहाँ डिपॉजिट करते हैं उतना ही का आपको सामान दे दिया जाता है। देन उसके साथ साथ आपको शॉप कॉस्ट लगेगा और गोडाउन कॉस्ट लगेगा। तो शॉप और गोडाउन आप दोनों एक ही में भी बना सकते हैं या फिर दोनों सेपरेट भी रख सकते हैं। अगर आपका इन दोनों का ज़मीन जो है या फिर जो स्पेस है वो अगर आपका अपना है देन आपको इन्वेस्टमेंट कम लगेगा, अगर नहीं है तो थोड़ा ज़्यादा लग सकता है, क्योंकि ये जो शॉप और गोडाउन कॉस्ट है वो एरिया टू एरिया डिपेंड करता है कि आप किस एरिया में ओपन करना चाहते हो, उसी के हिसाब से आपको वहाँ का रेंट लगेगा। तो वही जो है आपका इन्वेस्टमेंट डिसाइड करेगा। देन उसके साथ साथ आपका व्हीकल होना चाहिए, तो ये आप अपना भी रख सकते हैं और या फिर आप रेंट पे भी रख सकते हैं। तो अगर आप ACC Cement का डीलरशिप लेना चाहते हैं तो कम से कम अगर आपके पास टेन टू ट्वेल्व लाख के आसपास इन्वेस्टमेंट है देन आप आसानी से ACC Cement का डीलरशिप लेके अच्छे से अच्छे फ़ायदे कमा सकते हैं। देन चलिए उसके बाद हम लोग बात कर कि इसमें स्पेस रिक्वायरमेंट कितना होता है। तो टोटल अगर स्पेस की बात करें, ये मैंने ये मैं मिनिमम स्पेस बता रहा हूँ, टोटल मिनिमम स्पेस के बारे में बात करें तो यहाँ पर 500 टू 600 स्क्वायर फीट के आसपास अगर आपके पास स्पेस है देन आप आसानी से इस डीलरशिप के लिए एलिजिबल हो सकते हो। अगर मिनिमम कैपेसिटी के बारे में बात करें, यानी कि आपका जो गोडाउन होगा उसमें आपका कम से कम 5000 केजी के आसपास सीमेंट आपको रखना होगा, ये मिनिमम है।
ये आप मैक्सिमम भी रख सकते हैं क्योंकि कंपनी इससे कम में आपको डीलरशिप नहीं देगी। देन अगर शॉप की बात करें, अगर आपको शॉप और गोडाउन दोनों सेपरेट रखना है तो शॉप में कम से कम 100 टू 150 स्क्वायर फीट के आसपास आपका शॉप होना चाहिए और गोडाउन जो है वो 400 टू 450 स्क्वायर फीट के आसपास होना चाहिए। तो जो है स्पेस रिक्वायरमेंट बस इतना ही एनफ है। और फिर आप स्पेस रिक्वायरमेंट अपने थ्रू भी बढ़ा सकते हैं। तो अगर आपको बहुत ज़्यादा बड़ा डीलर बनना है देन आप उसके हिसाब से अपना स्पेस रिक्वायरमेंट को चेंज कर सकते हो। देन चलिए उसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं कि कौन कौन सा इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट लगता है जब डीलरशिप के लिए आप अप्लाई करते हैं। तो उसके लिए आपको आईडी प्रूफ में Aadhaar card, PAN card, voter card या फिर आप ड्राइविंग लाइसेंस भी दे सकते हो। एड्रेस प्रूफ में अगर बात करें तो आपको इलेक्ट्रिसिटी बिल या फिर राशन कार्ड दे सकते हो। देन उसके बाद आपके पास पासपोर्ट साइज आपका फोटो होना चाहिए, एक ईमेल आईडी होना चाहिए, फ़ोन नंबर होना चाहिए, उसके साथ साथ आपका बैंक अकाउंट विद पासबुक होना चाहिए। देन उसके बाद आपका जो शॉप है उसका रजिस्ट्रेशन नंबर होना चाहिए, आपके पास अपना जीएसटी नंबर होना चाहिए। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, अगर आपके पास जीएसटी नंबर नहीं है देन कंपनी आपको डीलरशिप ओपन करने के लिए नहीं देगी। देन उसके साथ साथ आपके पास प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंट होना चाहिए, जिस स्पेस पे आप ओपन करना चाह रहे हो उसका आपके पास प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंट होना चाहिए, आपका प्रॉपर नेम होना चाहिए उसमें। अगर आपने रेंट पे लिया है तो आपको वहाँ का रेंट एग्रीमेंट देना होगा, उसके साथ साथ आपको एनओसी सबमिट करना होगा कंपनी को। अगर ये सब डॉक्यूमेंट्स आपके पास हैं देन आप आसानी से ACC Cement का डीलरशिप ले सकते हो। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम लोग बात कर लेते हैं प्रॉफिट्स एंड मार्जिन के बारे में कि अगर आप डीलरशिप ओपन करते हो ACC Cement का तो वो कंपनी जो है आपको कितना प्रॉफिट्स एंड मार्जिन देती है। तो सबसे पहले तो इस कंपनी का जो है कुछ रूल्स है कि आपको पर मंथ का जो है minimum sale seven to eight lakh का देना होगा जब आप स्टार्ट करते हो तो। तो अगर आप सेवन टू एट लाख का पर मंथ सेल देते हो तो आपको थ्री टू फोर परसेंट का पर बैग पे यहाँ पर प्रॉफिट मिलता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको लग रहा है कि ये प्रॉफिट बहुत ही कम है तो फ्रेंड्स मैं बता दूं कि जब आप डीलरशिप लेते हो तो आप एक दो बैग का सेल नहीं करते हो, आप बहुत ही बड़े मात्रा में सेल करते हो, तो आपका थ्री टू फोर परसेंट वो कन्वर्ट हो जाता है बहुत ही अच्छे अमाउंट में। जैसे अगर आप टेन लाख का सेल पर मंथ करते हो तो पर मंथ का अगर थ्री टू फोर परसेंट के आसपास निकाले तो थर्टी टू फोर्टी थाउजेंड के आसपास हो जाता है। तो फ्रेंड्स, ये डिपेंड करता है आपके एरिया पे कि कितने बड़े एरिया में आप ओपन कर रहे हो और वहाँ पर कितना से कितना ज़्यादा रिक्वायरमेंट है सीमेंट का।
देन चलिए फ्रेंड्स, हम लोग लास्टली बात कर लेते हैं कि अगर आपको ACC Cement का डीलरशिप लेना है तो आप कैसे ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, ACC Cement का डीलरशिप आपको लेना है तो आपको वेबसाइट विजिट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको डायरेक्टली एरिया मैनेजर से बात कर लेना है। एरिया मैनेजर का आपको नंबर कहाँ मिलेगा, तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर एक कस्टमर केयर का नंबर दे रहा हूँ जो कि आपके स्क्रीन पे अभी दिख रहा होगा, उस पर आप कॉल करें डायरेक्ट और अपना नाम और अपने एरिया का नाम अगर आप जैसे ही बताएंगे देन आपका क्वेरी जो है आपके एरिया आपके लोकल एरिया सेल्स मैनेजर को ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। Then with in 24 hours में आपको एरिया सेल्स मैनेजर के थ्रू कॉल आएगा। Then आप वहां से जो है आप सारी जानकारी ले सकते हैं कि कैसे आपको ओपन करना है, क्या करना है और कब आपका जो है दुकान ओपन करने के लिए जो है परमिशन दे दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स I think कि आप लोग समझ गए होंगे कि कैसे आप ACC Cement का डीलरशिप के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर फ्रेंड्स इस video में आपको अगर कुछ भी समझ में नहीं आया तो आपको video के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा जहां पर हमारा वेबसाइट का लिंक है, आप वहां पर जाके पूरा विस्तार से पढ़ सकते हैं और वहां पर अप्लाई करने की सारी प्रोसेस विस्तार में लिखी गई है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसके अलावा अगर कोई भी आपको प्रॉब्लम होता है तो आप डायरेक्टली वेबसाइट पर विजिट करके वहाँ से डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हैं हम लोग से। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे फिर अगले video में कुछ इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। अभी के लिए जय।